हलो एवरिवन कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके अभी मैंने सेवी का 127 पेज का ओर्डर पढ़ा है जो 8 फरवरी 2024 को रिलीज हुआ है और ये G-Business के guest experts को 7.41 करोर जमा करने को कहा गया है यहां पर मज़े की बात ये है कि ये पहली बार नहीं हुआ है इस्से पहले भी CNBC आवाज के दो anchor को ban किया गया था वहां पर ban की कहानी थी यहां पर पैसे जमा करने की कहानी है वो दो नाम कौन है कमेंट में जरूर बताईएगा और मैं वो दो नाम जो नए लोग हैं उन्हें वीडियो के लाश में बताऊंगा और पूरी एक समरी बनाऊंगा स्टॉक मार्केट की किसी भी न्यूज को मारकेट खुलने से पहले चीए तो हमारे टेलिग्राम और वार्टसप चैनल से जूर सकते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन में है दिल से सुक्रिया जो क्लास हमारी आज से सुरू हो रही है उसको प्यार देने के लिए सब्सक्राइब करने के लिए मैं भी आपको भरोसा दिलाता हूँ कि हम और हमारी टीम मिलकर पूरी मेहनत करेंगे आपको एक बहतर ट्रेडर बनाने के लिए जिससे कि आप सीख कर समझ कर कमा सकें और टिप्स की दुनिया से बाहर आ सकें अगर इस्टिल आपको कोई कोईरी है हमारे क्लास के लिए तो 970-80-94-321 पे कॉल कर सकते हैं और यह हमारी वेबसाइट है जो आप देख रहे हैं जहां पर finowings.com पे जाकर आप बहुत सारी फैसलिटी, बहुत सारी सुवधा बहुत सारी लर्निंग ले सकते हैं चाहे वो IPO हो या कुछ और तो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि ये लोग कैसे मैनुपलेट करते थे कैसे ये लोग सेवी की नजर में आए कैसे proof हुआ कि ये लोग मैनुपलेट कर रहे हैं तो उस 127 पेज के डेटा को हमने पढ़ा जाना और पूरे detail के साथ, पूरे proof के साथ जो सेभी ने पॉजन किया है आपके सामने 10 मिनट के अंदर रखने की कोसिस करेंगे यहाँ पर मज़े की चीज है WhatsApp चैट का स्क्रीन सॉट भी है एक्सपर्स का, जो देखेंगे तो बहुत ही सौक लगेगा कि खेल जबरदस्त है तो आईए, जानते हैं और सुरू करते हैं तो मैं मुगलगरवाल आपका, आप ही के YouTube चैनल में स्वागत करता हूँ जो भी नए लोगों चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकोन हिट करें वीडियो लाइक करके मोटिवेट कर दें तो पहले तो एक लिस्ट देख लीजिए कि जिन लोगों को बोला गया है 7.41 करोर रुपे जमा करने के लिए और वो नोटिस और वो परसन का नाम आपको यहाँ पर दिख रहा है तो आखिर इतनी बड़ी लिस्ट माजरा क्या है अब यहाँ पर इन 15 लोगों में 3 कैटेगरी है पहली कैटेगरी है प्रॉफिट मेकर दूसरी है इनेबलर तीसरी है गेस्ट एक्सपर्ट तो पहली कैटेगरी में वो लोग हैं जो प्रॉफिट बना रहे हैं रेगुलर ट्रेडिंग करके तो यहाँ पर notice में एक से पांच लोग जो हैं जो ये नाम आपने देखा वो हैं profit maker second category जो मैंने enabler की बताए उसमें 6 से 10 में वो लोग हैं जो profit maker को सारी facility या कहें help करते थे वो trade को execute करने में जहां से profit maker trade करते थे और उसके बाद आपने तीसरी category देखी guest expert की जिसमें 11 से लेकर 15 तक है ये है guest expert जी business news channel पर जो recommendation देते थे आपने कई बार देखा होगा सुना होगा ये खरीदो वो बेचो और दिन भर में 500 tips तो ये लोग से भी registered research analyst है और इन expert की एक अच्छी खासी presence है social media पर तो ये 11 से 15 की category में है expert की background बता देते हैं तो पहला notice notice number 11 किरन जादव जी business पर broadcasting में आते थे अंडर tagline किरन का कमार फिर पता चलता है कि वो खुद एक company चलाते हैं stock trading company जिसका नाम है किरन जादव and associate जो की उने based firm है notice number 12 आसी scale कर जो एक company founder है किरन जादव एक associate के और वो भी broadcasting में आते हैं अंडर same tagline किरन का कमार इन्होंने लगवग 14,000 student को technical analysis में ट्रेंड भी किया है notice number 13 हिमांसु गुपता जो की एक research professional और senior vice president है global capital market limited में ये जी business पर tagline आते थे hitman हिमांसु के अंडर में उनके stock recommendation के period के दौरान उनकी fan following 15,700 थी next है Mr. Mudit Goyal, notice number 14, present में से भी registered research analyst है investigation period के दौरान ये से भी registered नहीं थे ये जनाब tagline मुदित के मुनाफे के अंडर stock recommendation देते थे investigation period के दौरान इनकी following twitter पर 25,300 की थी notice number 15, Miss Simi Bhomik, से भी registered research analyst है जो stock recommendation प्रोवाइड करती थी under tagline सीनी के non-stop sales, इन expert के नाम को याद रखेगा क्योंकि बाद में confusion हो सकती है जैसे जैसे वीडियो में आगे बढ़ेंगे क्योंकि chat इन्होंने ही whatsapp पे की है न तो investigation period के दौरान इनकी जो twitter following थी वो थी 26,000 अब इनके आपस के connection के बारे में आपको बताता हूँ तो आप देख पा रहे हो मोटा मोटा ये किस तरीके से connected है इनकी पूरी detail बताऊंगा तो वीडियो बहुत लंबी चल जाएगी तो एक line में मोटा मोटी बोलू तो सब एक दूसरे से internally, directly या indirectly एक दूसरे से connected थे अब इनके connection के बारे में बता रहा हूँ जो आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहा है अगर इसको मैं explain करने जाऊंगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी बट आप ये जान लीजे कि directly या indirectly एक दूसरे से कही न कहीं connected है जैसे आप देखे हिमानसु गुपता जी, मुधित गोयल, किस तरीके से call, किस तरीके से whatsapp, ये guest expert है, profit maker है पूरी कहानी हमने यहाँ पर दिखाने की कोशिस किये लेकिन इसमर जाएंगे नहीं, direct topic पर आते हैं ये देखकर Siri को doubt हुआ और तब वहाँ से research शुरू ही और investigation में पाया गया कि recommended stock में recommendation के time पर अचानक volume बरता था और वहीं पर होता था खेल क्यूंकि fan following जादा थी, इनकी recommendation पर लोग भरोसा करते थे, इनके recommendation के बाद innocent investor buy करते थे जिसके बाद price बढ़ता था, लेकिन इनके profit maker position भले ही लेकर बैठे थे, तो अचानक volume में spike देखने को मिलता था और यहीं से होता था असली खेल, अब कहोगे असली खेल, अब guest expert आये, ये कुछ बोल रहे हैं, enabler, इन्होंने सारी वेवस्था करके दी है, profit maker, जो trade execute कर रहे हैं, किसी भी buy sell को साहिद पहले से position लेकर बैठे हैं, pump हुआ stock, position exit की, खेल खतम, तो ये इस तरीके से sink में काम च maker, position पहली लेकर बैठ जाते थे, जो मैंने यहाँ पर आपको दिखा है, और बताने की कोसिस की, कि सारी वेवस्था के साथ लेकर बैठे हैं, price बढ़ा, ये position को square off कर दिये, अब example के लिए एक chat दिखाता हूँ, यहाँ पर तो ये लोग ऐसे आते थे TV पर, जो आपने देखा ही होगा, कई बार आप में से कौन-कौन फसे हैं, comment में जरूर बताइएगा, अब यहाँ पर हम आपके साथ एक advance information share कर रहे हैं, जो सीमी बहुमिक और पार्था सार्थी धर के बीच हुई, तो 25 अगर 2022 को 11 बच के 42 मिनट सुबह की मैं बात कर रहा हूँ, सीमी बहुमिक ने बलरामपूर चैनी को buy का recommendation दिया, जी बिजनस पर, अब यहाँ पर WhatsApp चैट का screenshot है, आप देख सकते हैं कि सीमी ने पार्था सार्थी धर को 10 बच के किस मिनट पर सुबह में buy करने का recommendation दे दिया था, यानि TV पर आने से पहले से भी इतनी महनत करी है आप लोगों के लिए, इतन बताता हूँ आपको, अब इन्हों ने जो बलरामपूर चीनी का trade दिया था, उसका हम आपको real दिखाते हैं, जो सेवी ने पकरा, date आपके सामने है, पचिस आथ दो जार बाइस, बलरामपूर चीनी, 33,600 buy quantity और यह हुआ है, 10 बच के 35 मिनट 24 सेकेंड पर, buy quantity आपके सामने है और sell किया, same quantity, अब recommendation दिया 10 बच के 41 मिनट पर, माल बेचके कब निकला, 10 बच के 41 मिनट 56 सेकेंड, 56 सेकेंड में खेल हो गया, buy value, sell value को minus कर दीजे, तो मोटा मोटा 1 लाग का मुनाफा, round figure में कहीं नहीं जाता है, अब मैं आपको volume का खेल दिखाता हूँ, कि यह जब 15 मिनट recommendation से पहले, recommendation के दौरान, recommendation के बाद, volume किस तरीके से हुआ, यह 15 मिनट पहले की कहानी है, जब trading volume क्या था, यह कहानी during recommendation है, कि volume में किस तरीके से खतरनाक level पर spike आया, और यह 15 मिनट के बाद की कहानी है, वापस से volume कहां पहुँच गया, यानि, जैसे ही recommendation आती है, volume shoot होता है, जो लोग पहले से position को पकर के बैठे हैं, recommendation के बाद, अपनी position को उसी 40 से 50 सेकंड में exit करते हैं, क्योंकि future की कहानी है, मोटा मुनाफ़ा मिलता है, और काम हो जाता है, अब इस बलरामपूर के खेल के बाद, एक और example देखते हैं, जहाँ पर SBI Life और कोरो मंडल का मुधित गोयल के द्वारा दिया गया, और SBI Life की by call, कोरो मंडल की by call, यहाँ पर chat proof है, कि इन्होंने कैसे news को 12 बच के 36 मिनट और SBI Life को 12 बच के 35 मिनट बोला है, timing ध्यान रखियेगा, 12 बच के 36 मिनट, 12 बच के 35 मिनट, अब यहाँ पर recommendation time क्या था, 12 बच के 46 मिनट, 12 बच के 48 मिनट, डेटा लग है, 13 मई और 20 मई, फर्ट नहीं परता है, timing आप समझे रहे, यानि जो SBI ने catch किया, आपको TV पर आने से पहले जो उनके सारी विवस्था है, वो trade को ले चुके हैं, और same वैसे ही pattern, माल खरीदा गया, और माल खरीदने के बाद मा तो आप समझ पा रहे हैं कि किस तरीके से पूरा well planned खेल चल रहा था, TV पे आना है, पहले से घर पे बैठे लोग trade execute कर चुके उन्हें बताना है, तो इस तरह के बहुत सारे other chat details भी हैं, जो आप यहाँ पर वीडियो को रोग कर पर सकते हैं, जो मैंने आपके लिए लगाए ह और जहाँ पर किरन जादव used to receive 85% of the said gas and I used to receive 15%, इसका अर्थ क्या है 85-15 का ratio था, अब हम सीमी भौमिक जी की तरफ आते हैं, जहाँ पर 50-50 का ratio था with निर्मलकुमार, तो यह कहानी थी कि किस तरीके से ये लोग आपको tips देते थे, लेकिन खुद ही pump और dump करते थे और आप उस के सिकार होते थे, और यह बहुत बड़ी learning है आप लोगों के लिए, जहाँ आप लोग हर वक्त tips के पीछे परिसान रहते हैं, tips दे दीजे, tips दे दीजे, जबकि सेभी भी data को open कर चुकी है कि 10 में, 9 लोग loss में, उसके बाद भी आप लोग भूलते नहीं है, छोडते नहीं ह क्या है, यह कहानी आज की नहीं है, बरसो पुरानी है, जिसमें मैंने वीडियो के चुरुआत में कहा था, दो नाम, CNBC आवाज के उस समय एंकर थे, एक परदीप पांडिया और दूसरा हेमन्त गही, जिसमें हमने वीडियो भी बनाई थे, बस वही होता है, वक्त बीपता ह लोग भूल जाते हैं, इस घटना को भी लोग 3-4 मेने में भूल जाएंगे, कुछ बदलने वाला नहीं है, लेकिन हमारी कोसिस यही है कि हम आगको एजुकेट करें, सिखाएं, बताएं, जिससे आप खुद के बौस बनकर, खुद का मालिक बनकर, डिसीजन ले सकें और टि दुस्तानी तक सेर कीजे, जिससे कि वो समझ सकें और टिप्स के माया जल से बाहर आ सकें, थैंक यू सो मच,